आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें बोला है 30 सेंटीमीटर और 16 सेंटीमीटर लंबाई की दो समांतर जीवाएँ वृत्त के केंद्र की विपरीत दिशा में स्थित है। मतलब जो वृत्त का केंद्र है उसके अलग-अलग दिशाओं में दोनों जीवाएँ स्थित है। वृत्त की त्रिज्या 17 सेंटीमीटर है, तो जीवाओं के बीच की दूरी हमें ज्ञात करनी है। तो जो कह रहा है उसका मैं चित्र बना लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं एक वृत्त को बोला है तो वृत्त यहाँ पे बना लेता हूँ। ये मेरे पास एक वृत्त बन गया। अब वृत्त में बोला है कि दो जीवाएँ हैं जो वृत्त के केंद्र के विपरीत दिशा में है। तो सबसे पहले तो इस वृत्त का केंद्र मान लेता हूँ। मान लिया ये वृत्त का केंद्र है ओ, ठीक है, इसको ओ नाम दे दिया मैंने। इस वृत्त के केंद्र से जो है विपरीत दिशाओं में मैं दो जीवाएँ खींचता हूँ, लेकिन ये भी बोला है कि दोनों जीवाएँ जो है आपस में समांतर है, ठीक है। मतलब अगर मैं मान लो पहली जीवा इस तरह से खींच दिया, ये मैंने पहली जीवा खींच दी, तो बिल्कुल इसके विपरीत, इसके बिल्कुल समांतर और वृत्त के केंद्र के विपरीत दिशा में दूसरी वाली जीवा होगी। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, देखो वृत्त के केंद्र से जीवा की जितनी दूरी अधिकतम होगी उतनी ही वो जीवा की लंबाई कम होती जाएगी, ठीक है। मतलब सबसे अधिकतम जो जीवा होगी, सबसे अधिकतम लंबाई की, वो वृत्त का व्यास होगा जो कि वृत्त के केंद्र से गुजरेगा। जैसे जैसे केंद्र से दूरी बढ़ती जाएगी जीवा की लंबाई घटती जाएगी, ठीक है। तो जैसे मैंने ये जीवा इतनी दूरी पर मान ली, तो दूसरी वाली जो जीवा मैं बनाऊंगा ना वो वृत्त के केंद्र के बिल्कुल नजदीक बनाऊंगा, क्योंकि इसमें बोला है कि दूसरी जो जीवा है वो मेरे पास 30 सेंटीमीटर की है। और आपको एक चीज और दिख रही होगी कि वृत्त की त्रिज्या अगर 17 सेंटीमीटर की है तो वृत्त का व्यास कितना सेंटीमीटर का हो गया, 34 सेंटीमीटर का। मतलब अगर मैं देखो वृत्त का व्यास इस तरह से मैं खींच दूं इधर से, ये जैसे मैंने वृत्त का व्यास बना दिया, ठीक है, तो वृत्त के व्यास की लंबाई कितनी होगी, 34 सेंटीमीटर। तो बिल्कुल वृत्त के व्यास के नजदीक ही मुझे दूसरी जीवा बनानी पड़ेगी इस तरीके से, ठीक है, जिसकी लंबाई जो है मेरे पास 30 सेंटीमीटर हो जाएगी। अब यहाँ पे मैं निरूपित भी कर लेता हूँ, इसकी लंबाई कितनी हो गई, इसकी लंबाई मेरे पास हो गई 16 सेंटीमीटर, ठीक है। मतलब यहाँ से लेके और यहाँ तक की दूरी मेरे पास हो गई 16 सेंटीमीटर के बराबर। इसी तरह ये जीवा कितनी लंबाई की है, 30 सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है, तो इसकी लंबाई कितनी हो गई, 30 सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है। और ये मेरे पास जो है वृत्त का व्यास हो गया। अगर वृत्त की त्रिज्या मेरे पास 17 सेंटीमीटर है, मतलब ये वृत्त का केंद्र है और ये वृत्त की परिधि है, तो इनके बीच की दूरी कितनी हो गई, 17 सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है। अब मेरे को निकालनी है दोनों जीवाओं के बीच की दूरी, ठीक है। तो देखो मैं इसके लिए रचना करता हूं क्या, ये वृत्त के केंद्र को जीवा के, जीवा पे लंबवत एक रेखा खींचूँगा और इसी तरह इस वृत्त के केंद्र से इस जीवा पर भी एक लंब खींचूँगा। तो दोनों पर जो लंब रेखा आएगी, ठीक है, वही अपने पास व्यास पर भी लंब रेखा बनेगी। इस तरीके से मैं बनाऊँगा, देखो वृत्त के केंद्र से गुजरती हुई और तीनों रेखा पर लंब रेखा, ठीक है, ये मेरे पास हो गई, ठीक है, इस तरीके से। अब देखो यहाँ से मैं क्या करूँगा, मेरे पास एक प्रमेय होती है कि वृत्त के केंद्र से अगर सामने वाली जीवा पर एक लंब रेखा खींची जाए तो ये जो जीवा है उसको दो बराबर भागों में विभक्त कर देगी, ठीक है। तो देखो ये जीवा अगर 16 सेंटीमीटर की है तो इसको पीक्यू जीवा बोल देते हैं, इसको नाम दे दिया मैंने पीक्यू और इसको नाम दे दिया मैंने आरएस, ठीक है। यहाँ पे इसको बोल दिया टी, इसको बोल दिया यू, ठीक है। तो अगर ये समान दो भागों में बांट देगी तो PQ की लंबाई 16 सेंटीमीटर है तो TQ की लंबाई कितनी हो जाएगी, 8 सेंटीमीटर के बराबर। और सेम इसी तरह PT की लंबाई 8 सेंटीमीटर के बराबर। और यहाँ पे भी देखो अगर RS की लंबाई 30 सेंटीमीटर है तो RU की लंबाई कितनी हो गई, तीस बटा दो, पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। ठीक इसी तरह ये US की लंबाई कितनी हो गई, 15 सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या करूँगा मैं, इसके जो किनारे हैं वृत्त की जीवा के, ठीक है, उसको मैं केंद्र से मिला दूँगा तो अपने पास एक समकोण त्रिभुज प्राप्त हो जाएगा ऊपर और नीचे दोनों तरफ, ठीक है। तो देखो इस केंद्र से मैंने मिला दिया इस जीवा के किनारे वाले बिंदु को, इसी तरह इस केंद्र को मिला दिया इस जीवा के किनारे वाले बिंदु को। तो आपको एक चीज समझ में आ रही होगी, मैंने कहा था ये जो केंद्र से है इस जीवा पर लंब लंब डाला गया है, तो अगर इसको 90 डिग्री बोलूं तो ये मेरे पास ओ क्यू टी ये एक समकोण त्रिभुज है। ठीक इसी तरह ओ यू एस ये भी मेरे पास एक समकोण त्रिभुज है। अब इस लंबाई को मैं एक्स मान लेता हूँ, ठीक है, और इस लंबाई को मैं वाई मान लेता हूँ, ठीक है। तो दोनों तरफ अगर मैं दोनों त्रिभुजों में अगर मैं पाइथागोरस प्रमेय लगा दूँ तो मेरे पास x का मान भी आ जाएगा और y का मान भी आ जाएगा। तो देखो यहाँ से मैं एक चीज बता देता हूँ, ये जो है ओ से क्यू को जो मिलाया वो एक त्रिज्या ही है क्योंकि केंद्र से परिधि तक की दूरी है, तो इसकी लंबाई भी 17 सेंटीमीटर हो गई और ये जो दूरी है ओ से एस तक ये भी एक त्रिज्या ही हुई, तो ये भी 17 सेंटीमीटर हो गई, ठीक है। मतलब दो लंबाई अपने को पता है तो तीसरी लंबाई तो ज्ञात ही कर सकते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय पहले किसमें लगाते हैं, त्रिभुज ओ टी क्यू में। त्रिभुज ओ टी क्यू में देखो लंब जो अपने पास समकोण समकोण होता है उसके सामने वाली भुजा कर्ण होती है। तो इसमें देखो पहले तो मैं पाइथागोरस प्रमेय का त्रिक लिख देता हूं इधर, पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि जो कर्ण का वर्ग है वो बराबर होता है आधार का वर्ग प्लस लंब के वर्ग के, ठीक है, ये हो गया। अब देखो इसमें कर्ण मैंने कहा था समकोण के सामने वाली भुजा कर्ण हो गई, तो कर्ण कितनी हो गई? ओ क्यू, ओ क्यू का वर्ग बराबर हो गया ये ओ टी का वर्ग, ठीक है, प्लस ये टी क्यू का वर्ग, ठीक है। अब जो लंबाइयां दे रखी है उनको लिख देता हूं। यहाँ पे हो गया सत्रह का वर्ग बराबर ओ टी का वर्ग, ये हो गया एक्स का वर्ग और प्लस ये कितना हो गया टी क्यू का वर्ग कितना है आठ का वर्ग, ये हो गया। अब मेरे को निकालना है एक्स का वर्ग, तो ये हो गया सत्रह का वर्ग, सत्रह का वर्ग कितना हुआ तीन सौ नवासी, और इसमें से घटा दूंगा आठ का वर्ग चौसठ, ठीक है। तो यहाँ से ये घटेगा, सॉरी तीन सौ नवासी नहीं होता दो सौ नवासी होता है, दो सौ नवासी में से चौसठ जाएगा तो दो सौ पच्चीस के बराबर आ जाएगा, और दोनों तरफ अगर वर्गमूल लूंगा तो x बराबर आ गया पंद्रह के बराबर। चूंकि x भुजा है तो ये कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, तो x बराबर आ गया पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। मतलब एक लंबाई तो अपने पास आ गई, दूसरी लंबाई निकालने के लिए दूसरे त्रिभुज में चलते हैं, त्रिभुज ओ यू एस में, त्रिभुज ओ यू एस में, ठीक है। इसमें भी वही लगाएंगे, कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग प्लस लंब का वर्ग। कर्ण कितना है समकोण के सामने वाली भुजा, ठीक है, तो ये कर्ण हो गया ओ एस का वर्ग बराबर ओ यू का वर्ग प्लस ये हो गया यू एस का वर्ग, ठीक है। अब देखो ये जो भुजाएं दे रखी है उनका मान इसमें रख देता हूँ। ओ एस का वर्ग सत्रह का वर्ग हो गया बराबर ओ यू का वर्ग वाई का वर्ग हो गया प्लस ये यू एस का वर्ग पंद्रह का वर्ग हो गया, ठीक है। अब मेरे को निकालना है वाई का वर्ग, तो वाई का वर्ग इस तरफ ले आऊंगा, सत्रह का वर्ग हो गया दो सौ नवासी माइनस पंद्रह का वर्ग हो गया दो सौ पच्चीस, तो यहाँ से वाई का वर्ग कितना हो गया चौंसठ के बराबर, और वाई दोनों तरफ वर्गमूल लूंगा तो ये आठ के बराबर। चूंकि वाई भी एक भुजा है तो ये कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती, तो वाई का मान मेरे पास आ गया आठ सेंटीमीटर के बराबर। अब देखो दोनों जो अपने पास जीवाएं हैं उनके बीच की दूरी में अगर बात करूं तो ये टी यू मतलब एक्स प्लस वाई के बराबर ही है, एक्स का मान भी मेरे पास आ गया, वाई का मान भी मेरे पास आ गया, तो मैं कह सकता हूं दोनों जीवाओं के बीच की दूरी, और ये सारा मैं चित्र से लिख रहा हूं, ठीक है, चित्र मैंने पहले ही बना दिया है, ये बीच की दूरी किसके बराबर है, एक्स प्लस वाई के बराबर है। एक्स मेरे पास आ गया पंद्रह सेंटीमीटर के बराबर और वाई आ गया आठ सेंटीमीटर के बराबर, दोनों को जोड़ूंगा तो तेईस सेंटीमीटर के बराबर आ जाएगा और यही मेरा उत्तर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।